तो गाइज आज की वीडियो में हम जानेंगे कि एक 2.1 Amplifier बनाने के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, या फिर एक Amplifier आप जब खुद से बना रहे हो तो उसके अंदर किन किन चीज़ों की ज़रूरत ऐसी पड़ती है जो एक Amplifier के अंदर होनी ही चाहिए। तो काफ़ी सारे Amplifier के अंदर आप लोगों को काफ़ी सारे सर्किट देखने को मिलते होंगे, किसी के अंदर कुछ लगा है, किसी के किसी के अंदर कुछ लगा है। तो वो जो सर्किट होते हैं वो सच में Amplifier के अंदर ज़रूरी होते हैं या नहीं होते हैं, तो इस बारे में भी इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे 2.1 Amplifier की कि इसके लिए आप लोगों को किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पे है मेरे पास एक 2.1 Amplifier जो अभी असेंबल हो रहा है, ये कंप्लीट नहीं है फिलहाल के लिए। तो इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे दो बोर्ड लगे हुए हैं सामने, जो कि ये है, ये स्टीरियो बोर्ड है अपना, जो कि 100 प्लस 100 आउटपुट देता है, और ये वाला जो बोर्ड है ये 200 वोल्ट मोनो का बोर्ड है, जो कि सबवूफर के लिए इसके अंदर लगाया गया है। तो यहाँ पे ये जो 100 प्लस 100 वोल्ट है ये लेफ्ट राइट के लिए है, यानी कि इस पे आप सैटेलाइट स्पीकर्स वगैरह यूज़ कर सकते हो। सैटेलाइट स्पीकर ये नहीं है कि आप आप छोटे-छोटे स्पीकर इसके अंदर यूज करोगे, इसके अंदर कम से कम भी 10-10 12-12 इंची के स्पीकर आराम से चला सकता है ये, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि ये जो 200 वोल्ट है ये अपना है सबवूफर के लिए स्पेशली, इसके अंदर से आपको बेस मिलेगी। तो इसके अंदर कोई ज़रूरी नहीं है कि आप लोग इसको 100 प्लस 100 या फिर प्लस 200 वोल्ट ही बनाओ, कोई भी आप 2.1 सिस्टम बना रहे हो तो उसके लिए आपके पास तीन चैनल का Amplifier बोर्ड जो है वो होना ज़रूरी है, और उनकी जो ऑडियो सिग्नल हैं वो अलग-अलग होने चाहिए, यानी कि उनके अंदर जब हम ऑडियो इन करते हैं वो जो पॉइंट है उनके वो अलग-अलग होने चाहिए। या फिर आप लोगों के पास एक स्टीरियो बोर्ड या फिर एक मोनो बोर्ड आपके पास होना चाहिए। वो जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आप लोग खुद डिसाइड करोगे कि भाई आपको कितनी वोट का Amplifier बनाना है अपने स्पीकर्स या फिर आपका जो सबवूफर है उसके हिसाब से। तो यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपका जो बजट है वो डिसाइड करेगा, क्योंकि अगर आप ज़्यादा पावर का Amplifier बना रहे हो तो उसके लिए फिर ज़्यादा पैसे भी लगेंगे। अगर आप कम पावर का Amplifier बना रहे हो तो उसमें आपका जो कम बजट में है वो कम बजट में काम चल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें डिसाइड होती हैं कि आप किस तरीके के इंसान हो, किस तरीके का म्यूजिक आपको सुनना पसंद है, या फिर आपका जो बजट है वो किस लेवल का है। तो ये सारी की सारी चीज़ें ऐसे डिसाइड करी जाती हैं। तो उसके बाद फिर जो आप बोर्ड यूज कर रहे हो उसके लिए आप पावर सप्लाई देखोगे कि ये जो बोर्ड है इन पे कौन सी पावर सप्लाई आप यूज कर सकते हो। तो जैसे कि मेरे पास अभी ये दो, दो बोर्ड हैं तो इनके अंदर दोनों के अंदर 2sc5200 लगे हुए हैं और दोनों ही बोर्ड 200-200 वोल्ट के हैं।
तो टोटल अपना हो गया 400 वोट। तो इनके लिए अभी जो पावर सप्लाई है एसी टू डीसी वाली, वो इसके अंदर इनबिल्ट है। तो यहाँ से मैंने इसके अंदर भी पावर सप्लाई दे रखी है। तो इसलिए इन दोनों के लिए अब हमें चूज़ करना है ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो इन दोनों के लिए ट्रांसफार्मर जो होना चाहिए वो लगभग लगभग अपना साढ़े चार सौ पाँच सौ वोल्ट का ट्रांसफार्मर होना चाहिए। इसके अंदर हम यूज कर रहे हैं पैंतालीस जीरो पैंतालीस का ट्रांसफार्मर, जो कि दोनों बोर्ड को यूज आ, मतलब चला देगा आसानी से, और हमें 400 वोल्ट की जो आरएमएस पावर है वो मिल जाएगी दोनों Amplifier बोर्ड से। तो ये जो Amplifier बनने मतलब बन रहा है ये अपना रहने वाला है 400 वोल्ट आरएमएस का, 100 प्लस 100 प्लस 200 वोल्ट आरएमएस पावर। तो यहाँ पे ट्रांसफार्मर के अंदर भी आप क्वालिटी चूज कर सकते हो। अगर आपका लो बजट है तो यहाँ पे आप एल्यूमिनियम का यूज कर सकते हो, अगर आपका बजट सही है तो आप कॉपर का यूज कर सकते हो। तो दूसरी चीज़ ये है कि जो ट्रोइडल ट्रांसफार्मर आते हैं वो कॉस्टली आते हैं। अगर आपका लो बजट है तो आप यहाँ पे ई आई कोर भी यूज कर सकते हो। लेकिन ट्रोइडल ट्रांसफार्मर के अंदर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। काफ़ी सारे मतलब ये है कि जितनी सप्लाई चाहो आप निकलवा सकते हो इसके अंदर से, ठीक है। तो ताकि जो और बोर्ड इसके अंदर लगने वाले हैं वो इसके अंदर एक ही ट्रांसफार्मर के अंदर काम आपका चल जाए। तो ये तो जो मेन चीज़ हो गई ये तो होनी ही होनी है। उसके बाद 2.1 Amplifier के लिए एक चाहिए होगा, या तो आप 2.1 का कोई प्री Amplifier यूज कर सकते हैं, प्री एम्प बोर्ड यूज कर सकते हैं, या फिर एक बेस ट्रेबल सर्किट होता है जो अपना, और फिर एक अलग से लो पास फिल्टर जो होता है वो आप लगा सकते हैं। लो पास फिल्टर जो होता है वो सबवूफर के लिए लगेगा, और जो प्रीएम्प है लेफ्ट राइट के स्पीकर्स के लिए जो बोर्ड है उस पर लगेगा, ठीक है। तो ये मेन चीज हो गई जो चाहिए चाहिए। उसके बाद फिर आपके पास ऑप्शन होते हैं, अगर आपको लगाना है तो भी बेस्ट है, अगर नहीं लगाना है तो भी आपका काम चल सकता है। तो उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो स्पीकर प्रोटेक्शन आती है, एक स्पीकर प्रोटेक्शन यहाँ पे लगी है, दो स्पीकर प्रोटेक्शन यहाँ पे लगी है। तो ये जो स्पीकर प्रोटेक्शन है जो 100 प्लस 100 वोट के वोट से ऊपर के जो एम्पलीफायर्स हैं उनके अंदर लगानी ज़रूरी होती है, क्योंकि 100 वोट की पावर कम पावर नहीं होती, बहुत ज़्यादा पावर हो जाती है। अगर आपका Amplifier डैमेज होता है या कुछ शॉर्ट सर्किट वगैरह होता है तो वो साथ में जो आपके स्पीकर्स हैं उनको भी ले बैठता है, ठीक है। तो इसलिए जो स्पीकर प्रोटेक्शन है, ज़्यादा हैवी एम्पलीफायर्स होते हैं उनके अंदर लगानी ज़रूरी है। अगर आप कम पावर का बना रहे हो Amplifier तो उसके अंदर जो स्पीकर प्रोटेक्शन है वो लगाने की ज़रूरत होती नहीं है। तो उसके बाद फिर आपकी आती है चेसी वगैरह। तो चेसी भी आपको देखनी है कि आपको किस तरीके की यूज करनी है। काफ़ी सारे जो बंदे होते हैं वो हैंडमेड जो चेसी होती है खुद बनाना पसंद करते हैं। कुछ अपनी जो चे, चेसी है ये वाली, ठीक है, कुछ बंदों ने ये भी ली है, इसमें भी बना रहे हैं लोग, मैंने काफ़ी जगह पे देखी है।
उसके बाद आता है अपना सॉफ्ट स्टार्टर, यहाँ पे लगा हुआ है, देख सकते हो। तो जो ट्रोइडल ट्रांसफार्मर होते हैं, जो हैवी ट्रांसफार्मर होते हैं, उनके लिए जो सॉफ्ट स्टार्टर है वो लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, नहीं तो फिर जो आपके घर की एमसीबी वगैरह है वो ट्रिप कर जाती है। तो इसलिए सॉफ्ट स्टार्टर काफ़ी ज़रूरी होता है अगर आप एक हैवी Amplifier बनाते हो तो। लेकिन आप जैसे 100 वोल्ट तक, 200 वोल्ट तक, ठीक है, 300 वोल्ट तक भी, अगर कोई 400 वोल्ट तक भी बनाते हो तो भी इतना कोई ज़्यादा ज़रूरी होता नहीं है, लेकिन हम लगा के देते हैं भाई, ठीक है। तो उसके बाद क्या बचता है, उसके बाद इसके अंदर देख सकते हो और कुछ भी नहीं है, एक ब्लूटूथ वगैरह है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं एक Amplifier बनाने के लिए, ये सारी चीज़ें आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप टोरॉयडल ट्रांसफार्मर यूज़ नहीं करना चाहते, ई आई कोर यूज़ करना चाहते हैं, तो ई आई के अंदर भी पावर सप्लाइयाँ निकलती हैं, लेकिन वो फिर आपको कस्टमाइज करके बनवाना पड़ेगा। लेकिन टोरॉयडल ट्रांसफार्मर अपने पास होते हैं, ई आई कोर में अपने पास कस्टमाइज जो होते हैं वो ट्रांसफार्मर नहीं होते। तो इनके अंदर से कुछ भी अगर आप लोगों को पार्ट्स चाहिए तो वो मेरे को कांटेक्ट कर सकता है, नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसके सारे जैसे देखो, देखो इसके अंदर मैंने व्यू मीटर भी लगा रखा है एक, तो व्यू मीटर भी आप देख सकते हो अपने हिसाब से आपको लगाना है या नहीं लगाना है, वो आपकी मर्जी है, ठीक है गाइज। तो इसके अंदर फिर जैसे क्या होता है, अगर मैं इसकी बात करूं कि किस तरीके से बनाना है, ठीक है, तो इसके जो Connection वनेक्शन है देख सकते हो, ये जो बोर्ड है इसके Connection यहाँ पे आए हैं दो पावर सप्लाई इसके स्पीकर प्रोटेक्शन के अंदर, और ये जिसकी जो स्पीकर प्रोटेक्शन है वो यहाँ पे अटैच है। तो उसके बाद फिर इनको पावर सप्लाई देने का हिसाब किताब आता है। तो टोरॉयडल ट्रांसफार्मर के अंदर से जो है काफ़ी सारी सप्लाइयाँ निकली हुई हैं, बारह जीरो बारह, जीरो बारह, जीरो बारह और जीरो बारह, ठीक है। तो एक ही एक पावर सप्लाई से ये दो काम करेंगी और एक पावर सप्लाई से ये अकेली काम करेगी, ठीक है। अगर फिर जैसे फ़ैन वगैरह हो गए उनके लिए अलग से सप्लाइयाँ निकली हुई हैं इसके अंदर, ठीक है। जो अपना ये 2.1 का बोर्ड है इसके लिए अलग से बारह जीरो बारह की सप्लाई निकली हुई है। तो ये इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं गाइस, जो एक एक करके पॉइंट आप लोगों को आ, समझना है। तो मैंने काफ़ी सारी वीडियो डाल रखी है पहले भी 2.1 की कि किस तरीके से आप एक Amplifier बना सकते हो। लेकिन पहले क्या होता था, पहले जो एक अपना 2.1 Amplifier बनता था उसके अंदर हम जो प्रीएम्प है उसको यूज करते थे और उसी को मॉडिफाई करके लो पास फिल्टर बना के वो लगाते थे। तो अभी क्या है, अभी अपने पास 2.1 का एक प्रॉपर प्रीएम्प आ चुका है जिसके अंदर लो पास फिल्टर भी इनबिल्ट है और जो लेफ्ट राइट के लिए प्रीएम्प है वो भी इनबिल्ट है। तो गाइज जिस जिसको भाई इनमें से कोई पार्ट चाहिए वो कांटेक्ट कर लो, या फिर जिसको कंप्लीट Amplifier बनवाना है, इस Amplifier का रेट भी मैं बता देता हूँ। ये जो 2.1 Amplifier है ये आप लोगों को पड़ता है सिर्फ और सिर्फ साढ़े आठ हज़ार रुपये का। तो जिस जिसको बनवाना है वो भी कांटेक्ट कर सकता है, या फिर जिसको पार्ट्स चाहिए इसके वो भी कांटेक्ट कर सकता है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।